हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। ये आज हमारा sunday QnA है जिसमें आपके पूछे हुए क्वेश्चंस के आंसर मैं देने की कोशिश करता हूँ। अगर किसी का क्वेश्चन छूट जाता है then I am really sorry for that. और बाबू भाई जो है हमारे iPhone टेन are के विनर, उनका iPhone टेन are उन तक पहुंचा दिया गया है। इंस्टाग्राम पे मैंने ऑलरेडी एक रील डाल दिया है, एक स्टोरी डाल दिया है जिसमें आपको वो इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, उनको आप देख भी सकते हैं वहाँ पे। और जो है वो अपना iPhone टेन are पकड़ के खड़े हैं। उनके बाद मैंने एक वीडियो भी बनाया है, लेकिन अभी मैं वो वीडियो नहीं अपलोड करने वाला। वीडियो रेडी है, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम हमको है कि iPhone 13 सीरीज़ के अंदर कंपैरिजन बनाने हैं। iPhone 13 सीरीज़ के अंदर एक फ़ोन की अनबॉक्सिंग भी बची है जो कि है मेरा iPhone 13 mini starlight colour में, ये भी आपको देखना है। तो ये सब इंपॉर्टेंट काम जो है हमको पहले करना है, बाद में उनकी कहानी जो है आप आराम से बैठ के यूट्यूब पे देख लेना। तो चलिए दोस्तों अपना QnA सेशन जो है वो शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन का पहला क्वेश्चन पूछा है जयेश ने। जयेश बोलते हैं कि iPhone सिक्स एस प्लस है, सोलह जीबी वाला है, यहाँ पे जो है उनका ज़्यादा मेमोरी नहीं बची है, लेकिन वो iOS 15 पे अपग्रेड करना चाहते हैं, अपग्रेड जो है वो नहीं कर पा रहे हैं, अपडेट डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या कर सकते हैं? तो आप सिंपल एक काम कर सकते हो, अगर पास कंप्यूटर है तो उसमें बैकअप बना लो, फोन को जो है पूरा सारा डेटा उसमें से हटा दो, डिलीट कर दो, फॉर्मेट कर दो, iOS 15 डालो और वो जो डेटा था उसको रिस्टोर कर लो। अगर आप ये चीज़ नहीं कर सकते, आपके पास कंप्यूटर नहीं है, पीसी नहीं है, मैक नहीं है, तो आप जो है आईक्लाउड पे बैकअप बना लो। आईक्लाउड पे बैकअप अगर आपको बनाना है पाँच जीबी के ऊपर का, तो आपको जो है एक बार के लिए सेवेंटी फाइव रुपीज़ दे दो आप Apple को और वो बैकअप बना लो। उसके बाद आप iOS 15 डालने के बाद फिर से वो बैकअप को रिस्टोर कर सकते हैं। सोलह जीबी का iPhone मतलब बहुत ही ज़्यादा कम स्टोरेज। अगला क्वेश्चन है सीआरएस का, बोलते हैं अमेरिकन कंपनी जो है India में फेल क्यों जाती है। इन्होंने सबसे पहले नाम लिया है Apple का, दूसरा बोलते हैं गूगल पिक्सल, तीसरा बोलते हैं फोर्ड और जनरल मोटर्स। सभी का जो केस है अलग अलग है। Apple India में फेल नहीं है, अगर आप ये सोचते हैं तो आप बहुत ही गलत सोच रखते हैं। दूसरी चीज़ है गूगल पिक्सल, पिक्सल फोन इसलिए India में फ्लॉप हो जाते हैं या इतने बिकते नहीं क्योंकि इतना पैसा कोई एंड्रॉइड फोन के लिए देता नहीं। जब इतना ज़्यादा पैसा कोई डालता है तो एक प्यारा सा iPhone लेना वो प्रेफर करता है, क्योंकि यहाँ पे देख के पता तो चलता है कि उसने iPhone लिया है, कुछ पैसे स्पेंड किए हैं। गूगल पिक्सल लेंगे तो वही जो है आपको प्लास्टिक का टुकड़ा मिलेगा, और अगर हाई एंड के वाले लेंगे तो उसमें भी कोई पहचान नहीं पाएगा कि गूगल पिक्सल है या कोई और चाइनीज़ एंड्रॉयड फ़ोन। तीसरी चीज़ यहाँ पे ये पूछते हैं फोर्ड और जनरल मोटर्स, तो उनका रीज़न ये नहीं है कि उनके कोई प्रोडक्ट ख़राब है, फोर्ड के बहुत ही फैंटास्टिक प्रोडक्ट्स आते हैं, लेकिन उनका रीज़न कुछ और है। यहाँ पे टैक्सेशन ज़्यादा है, बहुत सारे जो है इश्यूज़ है, उतने सेल्स नहीं हो पा रहे, जिसकी वजह से जो है उनको India छोड़ के जाना पड़ता है। और यहाँ पे आगे पूछते हैं कुशाक और टाइगुन, इसमें से कौन सा आप पिक करेंगे? अगर मुझे दोनों में से एक पिक करना होता तो मैं टाइगुन पिक करता, क्योंकि जो है फोक्सवैगन की एक कार मेरे पास है और मुझे उसके साथ एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है। स्कोडा फोक्सवैगन दोनों बहनें ही हैं और दोनों ये जो कार्स आपका नाम ले रहे हो जिनका वो भी सेम टू सेम है, लेकिन फिर भी मैं फोक्सवैगन को थोड़ा जो है स्कोडा के मुकाबले प्रेफर करता हूँ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों राजेश्वर का, ये बोलते हैं मैं सातारा से हूँ और मुझे AirPods Pro लेना है। मैंने एक दुकान में देखा तेरह हज़ार रुपये में जीएसटी इनवॉइस का दे रहा है, लेकिन वही दुकानदार जो है दो हज़ार रुपये के एयरपॉड्स क्लोन भी बेच रहा है, तो क्या लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए? मेरे हिसाब से मेरे भाई मत लो ऐसी जगह से। जो इंसान क्लोन का धंधा करता है वहाँ से जो है प्रोडक्ट लेना सही नहीं है। अगर वो क्लोन बेच सकता है तो एयरपॉड्स जो आपको दे रहा है उसका बिल भी जो है झूठा बना के दे सकता है, कुछ भी हो सकता है। क्लोन बेचना जो है सेल करना जो है वो एक क्राइम है और जो ये चीज़ कर रहे हैं वो तो उनके पास से ना ले तो ही बेहतर रहेगा। अगला क्वेश्चन पूछा है संतोष ने, ये बोलते हैं आईफोन टेन आर जो है उसमें मुझे लेट नोटिफिकेशंस आ रहे हैं, तो नोटिफिकेशंस का जो iOS 15 के अंदर नोटिफिकेशन समरी है और शेड्यूल नोटिफिकेशंस है उसको एक बार चेकआउट कर लो। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो सीधा सीधा उसको बंद कर दो, तो आपके नोटिफिकेशन जो है टाइम पे आपको मिल जाएंगे। इसके बाद हरनूर सिंह का क्वेश्चन है, बोलते हैं मेरे पास आईफोन 13 प्रो है, मुझे wrong warranty date जो है बता रहा है, तो मेरे भी आईफोन 13 प्रो मैक्स के अंदर, आईफोन 13 के अंदर, सबके अंदर जो wrong warranty date बता रहा है। क्यों बता रहा है ऐसा? क्योंकि अभी हमने Phone एक्टिवेट किया है Apple के सर्वर्स पे, वो एक्टिवेट होंगे और वहाँ पे जो है warranty date अपडेट हो जाएगी। और अपडेट जो करने वाली डेट है वो आपको कम नहीं दिखा रहा होगा, डेफिनेटली ज़्यादा ही दिखा रहा होगा, एक महीना बढ़ के ही दिखा रहा होगा। जब आप बिल लेके जाएंगे, इनवॉइस लेके जाएंगे तो वो लोग अपडेट कर देंगे। अगर आपको अभी का अभी अपडेट करना है अपने बिल के मुताबिक तो आप जो है एप्पल केयर से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, वो लोग आपके लिए बिल की कॉपी देख के आपको ईमेल करने बोलेंगे, ईमेल एड्रेस देंगे, आप ईमेल करेंगे तो अपडेट हो जाएगा आपका warranty date. अगला क्वेश्चन है दोस्तों टर्मिनेटर मैन का, ये बोलते हैं since Apple did not discontinue Apple watch series 3, discontinue नहीं किया Apple ने Apple watch series 3, तो क्या मुझे लेना चाहिए सीरीज 3 लेना चाहिए, कितने साल तक अपडेट आएगा? देखो मेरे भाई, अभी जिस प्राइस पॉइंट पे मिल रही है बहुत ही ज़्यादा value for money Apple watch. हाँ, उतनी फास्ट नहीं है जितने सीरीज 6 है, उतना बड़ा डिस्प्ले नहीं है जितना सीरीज 6 का है, उतने ज़्यादा हेल्थ फीचर्स नहीं है जैसे ईसीजी वगैरह जो इतना आप इस्तेमाल तो नहीं करेंगे, लेकिन उतने ज़्यादा फीचर्स नहीं है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वगैरह नहीं, लेकिन फिर भी Apple watch का जो काम होता है आपको अपने Phone से दूर रखने में मदद करना, नोटिफिकेशन वगैरह रिस्ट पे मिल जाएंगे, कॉल आप यहीं से रिजेक्ट कर सकते हैं, आंसर कर सकते हैं, सेलुलर है तो बाहर लेके जा सकते हैं बिना अपने Phone के जॉगिंग वगैरह के लिए, ये सारे काम और हेल्थ ट्रैकिंग वगैरह जो है ये बहुत अच्छे तरीके से वो Apple watch करती है। और लेटेस्ट उसके ऊपर वॉच ओएस आया है और Apple ने उसको प्रोडक्शन रखा है, उसको ऑफिशियली सेल करे, तो मुझे ऐसा लगता है कि वॉच ओएस 9 भी उस पर आपको जो है देखने मिलेगा। अब जो प्राइस पॉइंट पर मिल रही है उसमें आपको लेटेस्ट वॉच ओएस जो है आगे भी देखने मिले, तो इससे ज़्यादा बढ़ के क्या बात हो सकती है। वैसे लोग जो है सीरीज 1, सीरीज 0, सीरीज 2 भी आज भी इस्तेमाल करें पुराने वॉच ओएस पे, तो ऐसा नहीं है कि उन पे अपडेट्स नहीं आते, सिक्योरिटी अपडेट्स उन पे भी आते हैं, वो भी घड़ियाँ जो है इस्तेमाल की जाती है, लेकिन इतना ही है कि बस और लेटेस्ट वाला अपडेट आपको देखने नहीं मिलेगा, लेकिन आप इस वॉच को बाद में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एक बार अपडेट आना बंद हो गए तब भी। अगला क्वेश्चन दोस्तों ऋषभ मखीजा का, ये बोलते हैं कि आईफोन 13 प्रो मैक्स जो है और 12 प्रो मैक्स जो है इनमें कोई मेजर डिफरेंस है क्या? 60 हर्ट्स और 120 हर्ट्स जो है ये एक डिफरेंस है, ये वर्थ अपग्रेडिंग है या नहीं है? तो मैं ये बोलना चाहता हूँ मेरे भाई, अगर आपने एक बार 13 प्रो मैक्स पे शिफ्ट कर दिया, देखो एंड्रॉयड का हम लोग देखते थे 120 हर्ट्स का रिफ्रेश रेट, मेरे पास भी वो पोको का डिवाइस है, फिर सैमसंग के डिवाइसेस थे, हाँ वो थोड़ा फास्ट लगता था, लेकिन जो Apple के एनिमेशन है वो बहुत ज़्यादा फ्लूइड और बहुत ज़्यादा ऑसम रहते हैं, जिसकी वजह से 120 हर्ट्स की जो कमी है वो एंड्रॉयड के कंपेरिजन में महसूस नहीं होती थी। लेकिन जब अब यहाँ पे आईफोन पे आ गया है तो बिल्कुल आपको जो आईपैड वाली फीलिंग है एकदम फ्लूइड वाली, आईपैड प्रो अगर आपने इस्तेमाल किया है तो वो फीलिंग आपको यहाँ पे देखने में मिलेगी। तो आपके पास मैं जानता हूँ कि iPhone 12 प्रो मैक्स है, तो आप एक बार लेके जाइए एप्पल स्टोर में विजिट कीजिए, साइड बाय साइड यूज करके देखिए, आपको समझ में आएगा कि क्या डिफरेंस है। हाँ, अगर आपने इस्तेमाल नहीं किया है आईफोन 13 प्रो मैक्स तब आपको कमी महसूस नहीं होगी, लेकिन अगर आपने इस्तेमाल कर लिया तब आप जो है वापस 12 प्रो मैक्स में जाना नहीं चाहेंगे। दूसरी एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आपको यहाँ पे जो है Camera में अपग्रेड मिल रहा है, हाँ इतना मेजर नहीं है, लेकिन आप सिनेमैटिक मोड ये सब इस्तेमाल करना चाहते हो तो वो एक है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ पे बढ़ गई है, वो है battery life. Phenomenal battery life है iPhone 13 प्रो मैक्स की। इसकी जो बैटरी लाइफ है वो 12 प्रो मैक्स के मुकाबले बहुत ज़्यादा आपको मिलने वाली है। तो ये एक जो है इसके अंदर अच्छी चीज़ है। अगर आपका पैसा ज़्यादा नहीं टूटता है, अपग्रेड कर सकते हो तो करने की कोशिश करो। अगला क्वेश्चन दोस्तों तईब अहमद का, ये बोलते हैं अदर का जो स्टोरेज होता है iPhone में क्या हम वो डिलीट कर सकते हैं? देखो मैंने इस पर वीडियो बना चुका हूँ, तो आप जो है वो जाके वीडियो देख लेना। यहाँ पे आई बटन पे मैं आपको दे दूंगा वो वाला वीडियो, तो आप चेकआउट कर सकते हो, वो मेथड का इस्तेमाल कर सकते हैं। हाँ, कोई ऐसा मेथड नहीं है कि एक क्लिक किया और जो है अदर्स वाला स्टोरेज डिलीट हो गया। ये ट्रायल एंड एरर वाला मामला है, क्योंकि ये सिस्टम का स्टोरेज है, फिर बहुत सारे फाइल्स होते हैं, बहुत सारा जो है आपके फ़ोन का डेटा होता है जो आपको अदर्स में भी दिखाता है। और आगे पूछते हैं कि और कुछ वेबसाइट स्पेसिफाई कर रहे हैं कि iPhone 13 और 13 मिनी के अंदर रैम चार जी बी नहीं छः जी बी, ऐसा नहीं है। मैंने आपको जो पिछला अनबॉक्सिंग वीडियो बनाया था जिसमें मैंने iPhone 13 को दिखाया था, ये पिंक वाला iPhone 13 है, तो इसको मैंने दिखाया था, जिसके अंदर मैंने इसके गीक बेंच के स्कोर भी बताया, वहाँ पे आपको रैम भी बताया कि इसमें भी चार जीबी का रैम ही आता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अंकुश त्यागी का, यूरोप से जो न्यूज़ आ रही है कि वो फोर्स करने वाले यूरोपियन यूनियन Apple को कि वो टाइप सी पोर्ट जो है वो इस्तेमाल करे। तो बिल्कुल ये लोग काफ़ी टाइम से ये चीज़ का प्लान कर रहे हैं और इसको जो है एनफोर्स करने की कोशिश कर रहे हैं। और मेरे हिसाब से ये जितना जल्दी आए उतना बेहतर है, क्योंकि Apple को जो है सीधे तरीके से समझा नहीं जा सकता। इस तरीके से जो है उनके ऊपर अगर प्रेशर बनाया जाए तो वो टाइप सी पोर्ट लेके आएंगे। और मेरे सब टाइप सी पोर्ट लाना जो है ये समझदारी वाली बात है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एक्सेसरीज हम लोग अपने iPhone के साथ भी इस्तेमाल कर सके। सभी चीज़ में तो टाइप सी आ चुका है, आईपैड में आ गया, आईपैड मिनी में आ गया, आईपैड प्रो में आ गया, आईपैड एयर में आ गया, मैकबुक्स में आ गया। तो iPhone ने जो है क्या गुनाह किया बेचारे ने, उसको भी एक टाइप सी पोर्ट दे दो। अगला क्वेश्चन है दोस्तों फागू सिंह का, ये बोलते हैं कि आप iPhone buying guide Flipkart sale start हो रहा है उस टाइम पे अपलोड करेंगे क्या? 3 और 4 अक्टूबर को अमेजॉन की भी सेल है, प्राइम मेंबर्स के लिए अर्ली एक्सेस है। तो हाँ, मैं इसके लिए जो है एक वीडियो जरूर बनाऊंगा जहां पे मैं आपको iPhone buying guide पूरा iPhone जो अपने पास है वो रख के समझाऊंगा कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं लेना चाहिए फ्लिपकार्ट और अमेजॉन के ऊपर। लेकिन जैसे सेल स्टार्ट होगी उस टाइम पे सेल की प्राइसिंग की वीडियो बनाऊंगा आपके लिए। जो है बाइंग गाइड जो है थोड़ा देर से आएगी, तो सेल की स्टार्टिंग में अगर आपको लेना है उस टाइम पे भी कौन सा लेना चाहिए कौन सा लेना चाहिए एक आइडिया आपको दे दूंगा। लेकिन अगर आप डिटेल गाइड चाहते हो तो वो भी मैं आपको बना के बताऊंगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों नील शुक्ला का, ये बोलते हैं कि सारे आईफोन्स में लाइव टेक्स्ट का फीचर क्यों नहीं आया? क्योंकि बहुत सारे iPhone जो है पुराने प्रोसेसर के साथ आते हैं, तो जहां पे आईफोन टेन आर है और आईफोन टेन एस है, यहां से जो है ये लाइव टेक्स्ट वाले फीचर्स और काफी सारे अमेजिंग फीचर्स जो है आपको iOS 15 में देखने मिलते हैं। तो अभी आपके पास अगर पुराने आईफोन्स है तो मेरे हिसाब से सही समय आ चुका है अपग्रेड करने का। एटलीस्ट आपको आईफोन टेन आर पे जाना चाहिए अगर आप जा सकते हो तो। अगर आप नहीं जा सकते तो कोई बात नहीं, बस ये छोटे छोटे फीचर्स जो है कुछ यूजफुल लगेंगे आपको, वो आप मिस कर बैठेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों विवेक का, बोलते हैं ये changes background app refresh off, settings के अंदर privacy, location, system service, accessibility के अंदर मोशन, रिड्यूस मोशन करने से क्या बैटरी पे कोई इफेक्ट पड़ेगा या नहीं पड़ेगा? देखो अगर आपका बहुत पुराना iPhone है, आईफोन सिक्स एस है, आईफोन सेवन है, बैटरी कमजोर हो गई, तो ये सारी चीज़ें करके आप जो है रिड्यूस मोशन ऑफ करके, रिड्यूस मोशन ऑन करके और ये सारी चीज़ें करके जो है उसकी बैटरी लाइफ थोड़ी सी बढ़ा सकते हो। अगर बैटरी बहुत ज़्यादा ड्रेन हो रही है तो, क्योंकि छोटी बैटरी है, पुराना हो गया फ़ोन, लेकिन नए फ़ोन के अंदर ये सब चीज़ें मत करो क्योंकि इसको करने की जो है कोई ज़रूरत नहीं है। आपके iPhone की बैटरी जो है वो अभी काफ़ी बड़ी हो चुकी है और अच्छे तरीके से आप उसको इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप मोशन रिड्यूस करेंगे तो उसकी जो फ्लूइड एनिमेशन है वो सब खत्म हो जाएंगे, फिर आपको मजा नहीं आएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों हर्ष का, ये बोलते हैं आपने जो iPhone 13 सीरीज बाइंग वाला वीडियो बनाया था उसमें आपने ऑफर्स बताए थे, वो अभी तक वैलिड है क्या और ऑथराइज रीसेलर्स में होगी लाइक इमेजिन एटसेट्रा, और iPhone 12 पे वो ऑफर है क्या? Please pick my question. iPhone 12 पे भी कुछ ऑफर्स है, आपको Apple ऑथराइज रीसेलर पे जाके जो है कॉन्टैक्ट करके पता करना पड़ेगा। HDFC का ऑफर और GST offers और ये सारी चीज़ें जो है हर Apple ऑथराइज रीसेलर में होती है। मैंने जाकर एक जगह पे जो है वीडियो बनाया ताकि आपको पता चले कि ये चीज़ जो है पॉसिबल है, और उनका ऑनलाइन भी वेबसाइट है तो आप वहाँ से भी परचेज कर सकते हो, लेकिन आप इमेजिन से भी ले सकते हो, जो भी आपका नियरेस्ट Apple स्टोर है वहाँ से भी आप परचेस कर सकते हो। ये ऑफर्स आपको वहाँ पे भी मिलेंगे और अभी ये ऑफर्स वैलिड है। ये लॉन्च के ऑफर्स होते हैं जो कुछ टाइम तक वैलिड होते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों ऑलराउंडर का बोलते हैं, Apple जो एक्सचेंज ऑफर में iPhone लेता है क्या हम वो खरीद सकते हैं और कहाँ से खरीद सकते हैं? आप वो नहीं खरीद सकते हैं डायरेक्टली Apple से, क्योंकि वहाँ पे कैशिफाई के साथ उनका टाइप है। कैशिफाई वहाँ से जो है वो प्रोडक्ट्स को उठा लेता है, Apple नहीं लेके जाता, और वो आईफोन्स वो एंड्रॉइड फोन्स जो है दूसरे वेंडर्स को सेल किए जाते हैं जो मार्केट में अपनी दुकान लेके बैठे हैं। फॉर एग्जांपल सेल बडी। अब सेल बडी पे भी जो आईफोन्स आते हैं वो इस तरीके से भी आते हैं, वो लोग परचेस करते हैं यूनिकॉर्न से, एप्ट्रॉनिक्स से, अलग अलग जो वेंडर्स है Apple के, जो ऑथराइज रीसेलर्स है उनसे भी ये लोग परचेस करते हैं, फिर उसको अपने मुताबिक जो है सही करके भी जो एज ए यूज प्रोडक्ट जो होता है, सेकेंड हैंड जो प्रोडक्ट होता है उस कैटेगरी में वो लोग सेल करते हैं। तो इस टाइप के बहुत सारे स्टोर्स है, वहाँ से आप ले सकते हैं। लेकिन फिर ऐसा हो जाता है कि वहाँ पे कैशिफाई अपना मार्जिन रखता है, उसके साथ जो है Apple का मार्जिन आ जाता है, फिर ये जो दूसरे स्टोर्स हैं इनका मार्जिन आ जाता है। तो ये चीज़ जो है एक इसका नेगेटिव पॉइंट है कि आपको थोड़ा पैसा ज़्यादा देना पड़ेगा। तो जो लोग OLX पे बेचते हैं या कहीं और बेचते हैं वहाँ से आप ले सकते हो, लेकिन फिर वो आपका रिस्क भी हो जाता है कि आपको चेक करके लेना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों सोमेश का, इनके पास तीन साल से एंड्रॉइड Phone है, पक गए उससे और उनको अपग्रेड करना है तो iPhone 12 लेना चाहिए, iPad mini 6 गेमिंग करना चाहते हैं, करंट एंड्रॉइड Phone जो है कॉलिंग मैसेजिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से आपको iPad mini 6 लेना चाहिए, क्योंकि iPhone 12 के अंदर भी 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, iPad mini 6 के अंदर भी, तो iPhone से ज़्यादा आपको मज़ा जो है iPad mini 6 के अंदर आएगा और वहाँ पे प्रोसेसर भी A15 bionic आपको मिलेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों लिब्रा खान का, ये बोलते हैं 3u tools ट्रस्टवर्दी है क्या iPhone चेक करने के लिए? बैटरी चेंज बताता है, सीरियल नंबर चेंज बताता है, ये सब जो है कैसे जज कर सकते हैं सही है कि नहीं है? देखो पहली बात तो 3u tools जो है एक सॉफ्टवेयर है और वो आपके iPhone को एनालाइज करता है और आपको बताता है। मोस्ट जो उसकी इन्फॉर्मेशन होती है 90%, 95% जो है करेक्ट होती है, कभी कभी 99%, कभी कभी 100% भी करेक्ट होती है, लेकिन कभी कभी जो है वो डिटेक्ट करने में चूक भी जाता है, कभी कभी गलत इन्फॉर्मेशन भी दिखा सकता है। आपने नया iPhone खरीदा उसमें चेक करेंगे, कभी कभी उसमें भी जो है कोई चीज़ चेंज दिखाएगा, तो 100% तो आप उस पर ट्रस्ट नहीं कर सकते, थोड़ा अपना दिमाग भी अपने को लगाना पड़ेगा, लेकिन ज़्यादा करके जो है वो एक्यूरेट ही है। अगला क्वेश्चन दोस्तों यश का, ये बोलते हैं कि मैं कंफ्यूज हूँ iPhone 12 Pro और iPhone 13 के बीच में, क्योंकि मुझे iPhone 8 से अपग्रेड करना है। देखो मेरे हिसाब से अगर आप iPhone 12 Pro लोगे तो भी कोई जो है उसमें दिक्कत नहीं है। अगर आपको सिनेमैटिक वीडियो मोड और वो HDR फोर का मतलब थोड़ा और हाई डायनामिक रेंज वाले फोटोज और फोटोग्राफिक स्टाइल्स इस सब में इंटरेस्ट नहीं है तो आपको iPhone 13 जो है वो लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपको iPhone 12 प्रो पे कुछ अच्छी डील मिलती है तो, क्योंकि जो प्रो वाले मॉडल होते हैं उसका थोड़ा प्रीमियमनेस, उसका थोड़ा मजा जो है थोड़ा सा अलग हो जाता है, बैटरी लाइफ भी थोड़ी बढ़ के मिलती है आपको, जो है ट्रिपल कैमराज भी मिल जाते हैं, थोड़ा पोर्ट्रेट मोड वगैरह जो है उसके अंदर अच्छे आते हैं। तो ये चीज़ तो है कि आप प्रो लेंगे तो आपको थोड़ा बेनिफिट रहेगा उसके अंदर, लेकिन आपके लिए क्या ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो आपको डिसाइड करना पड़ेगा उसके मुताबिक। अगला क्वेश्चन दोस्तों चिराग का, इनके पास iPhone 12 है, बोलते हैं iOS 15 में अपग्रेड के बाद यहाँ पे find my after power off जो है नहीं दिखाई दे रहा है, क्या कर सकता हूँ? तो आपको जाना है सेटिंग में, सेटिंग में जाना है फाइंड माई में, वहाँ पे शेयर माई लोकेशन ऑन रखनी है, फाइंड माई नेटवर्क ऑन रखना है, सारी चीज़ें आपको ऑन रखनी है। फिर आपका Phone जब ऑफ होगा उसके बाद भी वो फाइंडेबल रहेगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों एजाज का, ये बोलते हैं कि Apple डिसकंटिन्यू iPhone का प्रोडक्शन बंद कर देता है तो सेल बढ़ी और इसके दूसरे स्टोर वालों के पास इतने iPhone कहाँ से आते हैं, iPhone 4, iPhone 5, S E one, six, six S. देखो मेरे भाई मैं आपको समझाता हूँ, ये चीज़ बहुत ही सिंपल है। Apple जो है थोड़े से फ़ोन नहीं बनाता, ये बहुत सारे फ़ोन्स बनाता है। अब इसमें से जो है जितने फ़ोन्स डिसकंटिन्यूएशन के बाद भी रहते हैं वो मार्केट में सेल होते हैं, जैसे अमेजॉन, फ्लिपकार्ट वगैरह। अब जो आप फ़ोन्स की बात कर रहे हैं वो फ़ोन्स है बहुत पुराने विंटेज कैटेगरी के फ़ोन्स है। अब ये फ़ोन्स जो है कुछ वेंडर्स उठा के रखते हैं, या तो स्टॉक बहुत ज़्यादा पड़ा हुआ होता है वो बिका नहीं होता है, वो स्टॉक होता है, या फिर कुछ संभाल के रखते हैं और जब उन फ़ोन्स की डिमांड आती है उस टाइम पर भी उसको सेल आउट करते हैं वो लोग। लेकिन जो आप बोल रहे हो कि फोर फाइव ये सब मिलना जो है आज के ज़माने में सील पैक बहुत ज़्यादा मुश्किल है। हाँ सिक्स एस वगैरह मिल सकता है, सिक्स का भी मिलना जो है मुश्किल है, तो सिक्स एस भी पुराना होगा तो उस टाइम का रखा हुआ सील पैक बॉक्स भी मिल सकता है। लेकिन ज्यादा करके लोग क्या करते हैं, इन मॉडल्स के यूज प्रोडक्ट ही सेल करते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों पान मसाला का नाम बहुत ही बेहतरीन रखा है आपने, और जो फोटो लगाई है वो भी एक फ्रॉक की है, मेंढक की फोटो है, और उसके जो होट है वो भी लाल है पान मसाला खा के। तो बोलते हैं नबील भाई बताइए कि एयरपॉड जो है फ्री आने वाले है कि iPhone 12 के साथ इस दिवाली के अंदर। देखो भाई इसके बारे में जो है कोई बता नहीं सकता, प्रमोशनल ऑफर्स आते हैं, लास्ट ईयर आए थे तो इस साल भी आने के चांसेस है। लास्ट ईयर iPhone 11 पे आए थे, स्टॉक क्लियर करने के लिए Apple इस टाइप के ऑफर्स लेके आता है, जैसे स्टूडेंट ऑफर जिसके अंदर आपको मिल रहे थे फ्री एयरपॉड्स। वैसे वो कल खत्म होने वाला है, 27 तारीख की आखिरी डेट है, तो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ लिंक, वहां से जाके आप स्टूडेंट ऑफर का फायदा उठा सकते हैं अगर आपको उठाना है तो, जहां पे आपको 10% डिस्काउंट और एप्पल केयर प्लस पे 20% डिस्काउंट और फ्री में एयरपॉड्स मिलेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों मोहम्मद नदीम का, ये बोलते हैं कि Apple watch SEN के बाद सेलुलर वाली ये पोस्टपेड प्रीपेड इसमें से किसमें चलेगी जब घर पे हम Phone रख के जाते हैं तो? देखो मेरे भाई, अगर आपके पास जियो का सिम है तो प्रीपेड पोस्टपेड दोनों पे चलेगी, अगर आपके पास एयरटेल का सिम है तो सिर्फ और सिर्फ पोस्टपेड पे जो है ये काम करती है, प्रीपेड पे ये फ्री नहीं है। जियो में प्रीपेड पे भी फ्री है और एयरटेल में पोस्टपेड पे ये फ्री है। तो इसमें से कोई भी आपका प्लान है तो काम करेगी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों धनराज का, ये बोलते हैं मुझे iPhone 11 लेना है, अमेजोन से लूँ और मेरे फ्रेंड्स के पास जीएसटी नंबर है तो मुझे अट्ठाईस टका ऑफ, अट्ठाईस परसेंट जो है ऑफ मिलेगा, ट्वेंटी एट परसेंट, और पैसे रिटर्न मिलेंगे क्या? पैसे रिटर्न अमेजोन आपको नहीं देने वाला है, ना ही आपको डिस्काउंट मिलने वाला है। ट्वेंटी एट परसेंट का जो डिस्काउंट है वो इस तरीके से होता है कि जब आपका दोस्त जाके जीएसटी भरेगा उस टाइम पे वो जो है ये ट्वेंटी एट परसेंट का सेट ऑफ लेगा, यानी कि उतना पैसा कम भरेगा, वो पैसा फिर आप उनके साथ एडजस्ट करके सेटिंग करके ले सकते हैं उनसे, अगर वो चाहे तो, वो हेल्प करना चाहे तो। ये चीज़ है, थोड़ा लॉन्ग प्रोसेस है, आपको करना है तो आप इस तरीके से कर सकते हैं उनसे बात करके। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अकूस्टिक साउंड्स का, ये बोलते हैं iPhone 13 लॉन्च हो गया लेकिन उसके बाद लेना है, लेकिन उसमें एचडीएफसी का ऑफर नहीं है तो कब आएगा? भाई एचडीएफसी का ऑफर चालू है, अभी भी ले सकते हैं, और चार पाँच साल तक iPhone चलाना है तो एक सौ जीबी वाला लूँ कि पाँच सौ बारह जीबी वाला लूँ? मेरे भाई चार पाँच साल तक iPhone चलाना तो टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाले के लिए भी आप जा सकते हैं। फाइव वन टू जीबी जो है मेरे हिसाब से ओवर किल रहेगा। वन ट्वेंटी एट जीबी का iPhone जो है मैं पिछले एक साल से इस्तेमाल कर रहा हूँ। मैं भी थोड़े बहुत फोटोज़ वीडियो ले लेता हूँ, आपके जैसे ही ऐप्स जो है ज़्यादा इस्तेमाल करता हूँ, तो मेरा सौ जीबी के आसपास जो है भरा था, लेकिन अभी जो है मजबूरन मुझे टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाला iPhone 13 प्रो मैक्स देना पड़ा क्योंकि वही अवेलेबल था। तो जो अवेलेबल था फर्स्ट डे पे मैंने वो उठा लिया। तो आप भी जो है वन ट्वेंटी एट जीबी या टू फिफ्टी सिक्स में से किसी के लिए भी जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों ऋषि डी का, ये बोलते हैं iPhone 11 है, iOS fourteen dot seven dot one पे है, मुझे बैटरी हेल्थ 85% है, मेंटेन करके रखना है, कौन से iOS वर्जन पे रखूँ? देखो मेरे भाई 14.8 पे रखो अभी फिलहाल के लिए, देख लो स्टेबिलिटी कैसी है क्या है, उसमें आपको सिक्योरिटी अपडेट्स भी आएंगे, उसके बाद आपको शिफ्ट करना है iOS 15 पे तो कर सकते हैं, नहीं करना है तो नहीं कर सकते, लेकिन बैटरी हेल्थ का अपडेट से कोई रिलेशन नहीं है। हाँ, Phone अगर हीट होता है अपडेट के अंदर तब आपकी बैटरी हेल्थ ड्रॉप होगी, लेकिन iOS 15 के अंदर Phone का हीटिंग इशू मुझे तो नहीं देखने को मिल रहा है। लेकिन पुराने iOS वर्जन पे चलाना अपने iPhone को ठीक नहीं है क्योंकि सिक्योरिटी अपडेट्स भी इंपॉर्टेंट होते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों भूमिपुत्र एंटरप्राइजेज, इनका सवाल है कि मेरे पास iPhone है, सभी सीरीज है उसकी, तो बैटरी जो है किस तरीके से मेंटेन करके रखूँ? मैं सारे फोन रखना चाहता हूँ, पुरानी सभी सीरीज है इनके पास, जैसे मेरे पास बहुत सारे iPhone है वैसे ही, तो ये इसको शोकेस में रखना चाहते हैं, किस तरीके से उसको जो है रनिंग कंडीशन में रख सकते हैं। मेरे भाई आपको जो है उसको 50% चार्ज कर लेना है, उसके बाद उसको स्विच ऑफ करके रखना है, उस तरीके से आपके Phone की जो बैटरी है वो भी डैमेज नहीं होगी। Apple का खुद का मेथड है जो मैं आपको बता रहा हूँ, बीच में कभी-कभी ऑन करके आप उसको देख सकते हैं, खेल सकते हैं उससे थोड़ा बहुत, और बाद में शोकेस में वापस सजा देना। अगला क्वेश्चन दोस्तों मिलन गुप्ता का, बोलते हैं Apple का ट्रेड इन जो है वो किस तरीके से काम करता है, क्या हमको टाइम मिलेगा डेटा ट्रांसफर करने का? आपको India के अंदर ट्रेड इन करने में टाइम नहीं मिलेगा, उसका जो एग्जीक्यूटिव आएगा आपको Phone देने के लिए वो आपका Phone चेक करके लेके जाएगा, तो उसके सामने आपको डेटा ट्रांसफर करना पड़ेगा। वो रुकता है नहीं रुकता है उसकी मर्जी है, लेकिन मैं आपको जो तरीका बता रहा हूँ उससे आप कर सकते हैं। iOS 15 के अंदर ये जो है मेथड आ गया है जहां पे आप पूरा डेटा iCloud पे बैकअप बना सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। Apple उसका कोई भी चार्ज नहीं लेगा, चाहे वन टेराबाइट का डेटा क्यों नहीं हो, आपको 20 दिन का टाइम मिलता है उसको नए Phone पे ट्रांसफर करने का। तो iCloud का बैकअप बनाओ, Phone को रीसेट करके उसके हाथ में थमाओ, नया Phone आ गया, उसमें iCloud अपना आईडी जो है वो डाल दो और वापस सारा डेटा जो है डाउनलोड कर लो। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हैदर का, ये बोलते हैं मेरे पास iPhone 12 प्रो मैक्स है, ऑफिशियल iOS 15 पे अपडेट किया है, बट शेयर प्ले का स्क्रीन काम नहीं कर रहा। इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि ऑफिशियल iOS 15.0 जो है उसके अंदर शेयर प्ले नहीं है, उसके अंदर डिसेबल्ड है। 15.1 का बेटा जो मैंने वीडियो बना के बताया आपको, उसके अंदर शेयर प्ले मौजूद है। तो 15.1 का अपडेट जब आएगा या बीच का कोई अपडेट आएगा उसमें वापस एनेबल करेगा। उसके अंदर कुछ बग्स है जो Apple ठीक करना चाहता है iOS 15.0 स्टेबल वर्जन में। अगला क्वेश्चन दोस्तों रवि राज का, बोलते हैं अमेजॉन फ्लिपकार्ट से खरीदने पे भी क्या हमको Apple वारंटी के बेनिफिट्स मिलेंगे, क्या रिप्लेसमेंट वगैरह मिलेगा, क्या हमको Apple स्टोर से ही बाय करना चाहिए? ऐसा कुछ नहीं है, अमेजॉन फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हो, वो भी Apple के ऑथराइज रीसेलर है, कोई भी मिसअंडरस्टैंडिंग मत रखना। अमेजॉन फ्लिपकार्ट भी Apple India के ऑथराइज रीसेलर है, वहां से आप ले सकते हैं और कोई मुश्किल नहीं है। और डिस्क्रिप्शन में जो मैं लिंक देता हूँ वो अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पे ऑफिशियल Apple स्टोर का लिंक है। हाँ, हो सकता है कोई और वेंडर भी सेल कर रहा होगा, लेकिन आपको उनसे नहीं लेना है, इसलिए मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक देता हूँ ताकि आप उसको फॉलो करें और अमेजॉन फ्लिपकार्ट से भी आप वो चीज़ ले सकते हो। वारंटी के सारे बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। आपका Phone अगर रिप्लेसमेंट के लायक होगा तब रिप्लेस भी होगा, रिपेयर के लायक होगा तो रिपेयर भी किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों स्वरूप शेलार का, ये है रत्नागिरी महाराष्ट्र से। सबसे ब्यूटीफुल बीचेस जो है आपको India के अंदर वो वहीं पे मिल जाएंगे। मतलब मेन लैंड India जो है, मैं लक्षद्वीप की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अंडमान आइलैंड्स की बात नहीं कर रहा हूँ, India के अंदर आपको बहुत ही ब्यूटीफुल बीचेस वहाँ पे मिलेंगे। मैं मॉरिशस गया था एक बार, तो वहाँ के बीचेस देख के मुझे जो है वहाँ की खूबसूरती बहुत अच्छी लगी। उसके बाद दुबई जब गया तो वहाँ के बीचेस देख के वहाँ की भी खूबसूरती बीचेस की बहुत अच्छी लगी, लेकिन वही खूबसूरती मुझे रत्नागिरी में भी देखने मिली और वहाँ के आम भी बहुत ही फेमस है। तो ज़रूर आप लोग कभी मौका मिले तो रत्नागिरी महाराष्ट्र ज़रूर जाना, बीचेस जो है अमेजिंग है। इनका क्वेश्चन जो है वो तीन क्वेश्चन है। बोलते हैं कि आपने बताया था कि आप इंजीनियरिंग किए हो तो कौन से फील्ड में किए हो और क्या एम वन वाला मैक लूंगा तो मैकेनिकल इंजीनियर तो मेरा काम हो जाएगा क्या सॉफ्टवेयर वगैरह के मामले में। तो मेरे भाई आप जो है बेहतर यही होगा कि अपने फेलो मैकेनिकल इंजीनियर से बात कीजिए, क्योंकि मैंने भी उसी लाइन से पढ़ाई की है लेकिन मैं उस लाइन में काम नहीं कर रहा हूं, तो मैं आपके लिए जो है सही जवाब नहीं दे पाऊंगा। आप रिसर्च करो, अपने फ्रेंड्स अपने कलीग्स वगैरह से पूछो जो आपके साथ पढ़ते थे, कहीं ना कहीं जॉब कर रहे होंगे, वो सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर रहे होंगे, तो पूछना उनको कि ये भाई ये कौन सा सॉफ्टवेयर आप इस्तेमाल करते हो और वो सॉफ्टवेयर के बारे में आप रिसर्च कर सकते हैं गूगल पे कि वो एम वन पे चलता है कि नहीं। सेकंड चीज़ ये बोल रहे कि क्योंकि गर्लफ्रेंड है उसको iPhone 12 और 13 के बीच में कौन सा लेना चाहिए, वो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा पिक्स वगैरह डालती है, तो ट्वेल्व की जगह जो है थर्टीन लेंगे तो बेटर रहेगा, मार्जिनली उनको बेटर रिजल्ट्स मिलेंगे फोटोज में। मैं मार्जिनली बोल रहा हूँ, यानी कि थोड़े बहुत, एकदम भी ज़्यादा जो है बहुत ही फर्क नहीं रहेगा, उन्नीस बीस का फर्क या अठारह बीस का फर्क उनको देखने मिलेगा। लेकिन जब पैसा डाल सकते हैं तो डालिए, अगर आपके पास ऑप्शन है थर्टीन का तो थर्टीन लेना बेटर रहेगा। और तीसरा ये बोलते हैं कि मैं आपके लाइफस्टाइल के बारे में जानना चाहता हूँ, इन्फ्लुएंसर बनने का आपका सपना था, उसकी शुरुआती दौर कैसी थी, क्या थी, तो अगर कभी मौका मिला इसके बारे में तो ज़रूर आपको बताने की कोशिश करूँगा। वैसे मेरी लाइफस्टाइल जो है बहुत ही सिंपल है, पाँच सौ छह सौ रुपए का टी शर्ट पहनता हूँ और आपके सामने बैठ के iPhone की बातें करता हूँ। अगला क्वेश्चन दोस्तों उस्मान का, बोलते हैं iPhone सबसे सस्ता किस देश में मिलता है, तो मिलता है जापान के अंदर। अगला क्वेश्चन है अभिषेक कपूर का, बोलते हैं एक छोटी सी क्वेरी है कि आपने बताया था कि फाइव जी जो है उसके बारे में, लेकिन मैं जानना चाहता हूँ कि फाइव जी की बैंड जो यूएसए में है क्या India से अलग है, क्या India में जो है यूएसए से अलग है। मैं जिस जगह पे हूँ वहाँ पे कुछ टाइम के अंदर एक से तीन साल के अंदर फाइव जी आने वाला है, तो मैं क्या करूं, और यूएसए India के अंदर शायद मे बी वो आते जाते रहते हैं, तो कौन सा लेना चाहिए। आप यूएसए का ले सकते हैं, उसके अंदर एम एम वेव के साथ सबसे गीगाहर्ट्ज़ भी है, यानी कि India के पूरे बैंड है प्लस एडिशनल उसके अंदर जो है अलग टेक्नोलॉजी भी है जिससे आपको ज़्यादा फास्टर फाइव जी का फायदा उठाने का मौका मिलेगा। वो India में भी चलेगा और यूएस में भी चलेगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों देसी जाट का, ये बोलते हैं कि मेरे iPhone 11 है, क्या मुझे iPhone 13 में शिफ्ट होना चाहिए या iPhone 14 का वेट करना चाहिए। iPhone 11 लास्ट ईयर मार्च में मैंने लिया है, बैटरी हेल्थ 86% है, क्या करूं बताना। तो अगर आपको कंटिन्यू करना है तो iPhone 11 भी बहुत अच्छा डिवाइस है, लेकिन उसके लिए आपको एक चीज़ मेक श्योर करनी पड़ेगी कि आप iPhone 12 को या iPhone 13 को या iPhone 14 जो भी रहेगा लेटेस्ट वाला उसको हाथ में ना ले। एक बार अगर उसको आपने हाथ में ले लिया तो आपको जो अपना पुराना iPhone है वो अच्छा नहीं लगेगा, उसके बाद आपको जो है जाके नया लेना पड़ेगा। मेरे दोस्त कोई आते मेरे ऑफिस में कभी मिलने के लिए तो मैं उनको बोलता हूँ भाई हाथ मत लगाओ Phone को अगर तुम्हारे पास पुराना iPhone है तो, किसी पास सिक्स है किसी पास सेवन है, क्योंकि मैं नहीं चाहता वो लोग अपने पैसे बर्बाद करें, एकदम ब्रांड न्यू iPhone पे एक डेढ़ लाख के ले लेते ई एम आई पे, उसके बाद जो है पछताते रहते। तो मैं नहीं चाहता कि वो लोग वो चीज़ करे, इसलिए मैं उनको पहले ही बोलता हूँ भाई अगर लेने का मन नहीं है या लेना नहीं चाहते हो या पुराने iPhone से नफरत नहीं करना चाहते हो तो नए को हाथ मत लगाना। ये चीज़ आप पे भी अप्लाई होती है कि आप जो है iPhone 13 को देखिए ही मत, उसको इस्तेमाल मत कीजिए, आप iPhone 11 को जो है एंजॉय करेंगे। लेकिन अगर आपने iPhone 13 को हाथ में ले लिया फिर आपको iPhone 11 बुरा लगने लगेगा, फिर अभी का अभी आपको अपग्रेड करना पड़ेगा। वैसे 86% बैटरी हेल्थ है तो थोड़ा और खींच लो और कुछ ऑफर्स आएंगे उस टाइम पे भी आप कर सकते हो ट्रेड इन, या फिर अभी भी सही मौका है लेने का, लेकिन डिसीजन आपका होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों राम कदम का। राम बोलते हैं कि iPhone 12 लेना चाहते हैं क्योंकि iPhone 11 उनको पसंद नहीं, बैटरी कम लगती है, डिस्प्ले खास नहीं लगता है, Camera सही नहीं लगता है, लेकिन चालीस हज़ार रुपये का बजट है, चालीस हज़ार रुपये में iPhone 11 मिल रहा है, iPhone 12 जो है वो चालीस हज़ार रुपये का कब आएगा? iPhone 12 जो है चालीस हज़ार रुपये का आने के लिए काफी टाइम लग जाएगा, मे बी नेक्स्ट ईयर, लेकिन इस साल नहीं, चौबीस घंटों के अंदर आज से मैं आपको इंशाल्लाह एक ऐसी डील बताऊंगा iPhone 12 के ऊपर ऑनलाइन वाली, फ्लिपकार्ट अमेजॉन वाली, कि आप जो है लेने से अपने आप को रोक नहीं पाएंगे। तो वेट फॉर दैट वीडियो, वो वीडियो आएगी आज नहीं तो कल इंशाल्लाह आपको चैनल पे देखने मिलेगी। आज तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन कल ही मैं रात में जो है वही मिडनाइट पे जब सेल शुरू होगी उस टाइम पे मैं आपके लिए वो वीडियो लाने की कोशिश करूंगा। तो तब तक के लिए इंतजार करना मेरे भाई। इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है दोस्तों साहिल खान का, ये बोलते हैं स्टॉक एप्लीकेशन जो है उसमें से बेस्ट कौन सा, उसके बारे में बताइए मेरे भाई। मैं जीरोधा यूज करता हूँ, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से आप जाके उस पर साइन अप कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कोई स्पॉन्सर्ड नहीं है, जो मैं यूज़ करता हूँ वो मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी आप अपस्टॉक भी ले सकते हैं, आप एंजल ब्रोकिंग भी कर सकते हैं। मुझे जीरोधा का इंटरफेस थोड़ा सिंपल लगा तो इसलिए मैं जो है उसको इस्तेमाल कर रहा हूँ। और उससे जुड़े हुए जो दूसरे सर्विसेज है, टिकर टेप है, स्मॉल केस है, ये है वो है, उसका भी मैं फ़ायदा उठाता हूँ। हाँ, थोड़ा उसके लिए चार्जेस देने पड़ते हैं, दो सौ तीन सौ रुपये कुछ उसकी जो है साइन अप फीस है डीमैट अकाउंट बनाने की, शायद दो सौ रुपये है, तो वो आपको देना पड़ेगा। लेकिन मेरे हिसाब से वर्थ है क्योंकि थोड़ा सिंपल उसका इंटरफेस है। बाकी आप एच डी एफ सी बैंक का आपके पास जो है अकाउंट है तो उससे भी कर सकते हो, एक्सिस बैंक का है तो उससे भी कर सकते हो, आई सी आई सी भी कर सकते हो, लेकिन बैंक वाले जो है उनसे थोड़ा सिंपल लगता है मुझे इसका इंटरफेस समझने में आसानी, क्योंकि अपन कोई एक्सपर्ट ट्रेडर नहीं है। तो ये था दोस्तों आज का अपना sunday QnA. उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.